नमस्कार, Janta samachar में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं आज की खबर। भैयाजी सरकार की हालत बिगड़ी, नागपुर रेफर किया गया। दो दिनों से अनशन के कारण कमजोरी से तबीयत बिगड़ी। नर्मदा के 300 मीटर के दायरे में हो रहे अवैध निर्माण का कर रहे विरोध। नर्मदा नदी बचाने के लिए पिछले दो दिनों से अनशन कर रहे भैयाजी सरकार की हालत शुक्रवार को और खराब हो गई। शहर के निजी अस्पताल से उन्हें नागपुर रेफर किया जा रहा है। अनशन के कारण वे शारीरिक रूप से कमजोर हो गए हैं। वे नदी के 300 मीटर के दायरे में हो रहे अवैध निर्माण उत्खनन को रोकने की मांग को लेकर अनशन कर रहे हैं। शहर के निजी अस्पताल में कुछ दिनों से भर्ती भैयाजी सरकार की सेहत में सुधार के लिए लगातार दवाएं दी गई, लेकिन फायदा नहीं हो रहा है। इस कारण उन्हें रेफर किया जा रहा है। भैयाजी सरकार लगातार निराहार रहकर संकल्प को पूरा करने में जुटे हैं। नर्मदा मिशन के सदस्य एवं उनके सहयोगी विशाल तिवारी और रंजीत के मुताबिक राज्य सरकार की संवेदनहीनता के कारण भैयाजी अनशन पर हैं। जल, जंगल, जमीन बचाने के लिए वह आंदोलन कर रहे हैं। मां नर्मदा प्रदेश की जीवन रेखा है। उसके कैचमेंट एरिया में निर्माण और उत्खनन से हम उनके अस्तित्व पर चोट पहुंचा रहे हैं। इसी को हटाने का उनका आंदोलन है। Jabalpur से लेकर अमरकंटक और खंबात की खाड़ी तक वे इस आंदोलन का विस्तार कर चुके हैं। उन्होंने नर्मदा मिशन की स्थापना की है। नर्मदा किनारे पौधारोपण का भी उनका संगठन रिकॉर्ड बना चुका है। कई बड़े राजनीतिक लोग उनके शिष्यों में शामिल हैं। अब उनकी हालत बिगड़ने और चिंताजनक होने से समर्थकों में आक्रोश देखा जा रहा है। ये थी आज की खबर। और खबरों को देखने के लिए हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को दबाना ना भूलें।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar. अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।